Hello friends, I am Shalini Singh, welcome to my channel study blog with Shivendra. तो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तत्सम और तद्भव के बारे में। तो तत्सम तद्भव आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है और आपके एग्जाम में जो है पूछा भी जाता है। तो तत्सम तद्भव में मैं आज आप लोगों को ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ कि आप शब्दों को देखते ही बता दोगे कि इसमें तत्सम है या तद्भव, क्योंकि हम इतने ज़्यादा तत्सम तद्भव को रट नहीं सकते, इसलिए हमें कुछ रूल मालूम होने चाहिए जिससे हम देखते ही तत्सम तद्भव को पहचान लें कि इसमें तत्सम है या तद्भव। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या ऐसी कोई ट्रिक हो सकती है, तो ऐसी ट्रिक वास्तव में है, ऐसा व्याकरण में दिया गया है, लेकिन हम समझ नहीं पाते हैं। तो आज हम तत्सम तद्भव के बारे में जो है पढ़ेंगे। तो मान लीजिए तत्सम तद्भव रटने की बात है तो मैं आपको लिखवा सकती हूँ, आप उसको रट भी सकते हैं, लेकिन कितना रटेंगे, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, इससे ज़्यादा आप नहीं रट सकते हैं। इसलिए आपका जो है रटने से ज़्यादा जो है ज़रूरी है कि आप जो है उसको समझें। तो आ, पता चला कि एग्ज़ाम में आपके पूछ दिया, आपने जो रटा हुआ है वो एग्ज़ाम में आया ही नहीं, कुछ और आ गया, तो आप उसको कर ही नहीं पाएंगे। और अगर आप समझे रहेंगे तो आप उसको जो है आराम से कर सकते हैं। तो मैं आज आप लोगों को तीन चार मेथड बताऊंगी, उनको आप अपने दिमाग में रख लो और आप जब भी जो है तत्सम तद्भव को देखोगे तो उसको तुरंत जो है बता लोगे। तो चलिए जो है आज हम लोग तत्सम तद्भव को शुरू करते हैं। और हिंदी ग्रामर में इसके पहले हम लोग जो है विलोम शब्द पढ़ चुके हैं। आज हम लोग जो है तत्सम और तद्भव को पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं कि तत्सम तद्भव क्या है। तो सबसे पहले हम तत्सम को देखेंगे कि तत्सम क्या होता है। तो तत्सम जो है, तत्सम का जो है संधि विच्छेद होता है तत्धन सम, मतलब उसके समान। किसके समान? संस्कृत के समान, मतलब संस्कृत के समान जो शब्द हो उसको क्या कहते हैं? तत्सम। तो हिंदी में बहुत से शब्द संस्कृत से सीधे आ गए हैं और आज भी उसी रूप में प्रयोग किए जा रहे हैं। जैसे कुछ शब्द जो है हिंदी में ऐसे हैं जो संस्कृत से सीधे आ गए हैं और आज जो है हम उसको आम बोलचाल भाषा में जो है उसको प्रयोग भी कर रहे हैं। जैसे अग्नि, वायु, सूर्य, पुत्र आदि, ये सब क्या हैं? तत्सम शब्द हैं। तो ये रही जो है तत्सम के बारे में जानकारी। अब आगे चलते हैं, हम लोग तद्भव को देखते हैं, उसके बाद हम लोग रूल देखेंगे। तो नेक्स्ट है आपका जो है तद्भव। तो तद्भव किसे कहते हैं? तो तद तद धन भव, मतलब उससे होना, अर्थात संस्कृत शब्दों से परिवर्तित होकर बने शब्द को तद्भव कहते हैं। ऐसे शब्द जिनका जन्म संस्कृत से हुआ है परंतु आज उनका स्वरूप बदल गया है।
मतलब कि उनका जन्म तो तद्भव संस्कृत से ही हुआ है, लेकिन उनका जो स्वरूप है वो बदल चुका है। जैसे कपूर, संस्कृत के कर्पूर का ही परिवर्तित रूप है कपूर। मतलब कपूर जो, कर्पूर जो है संस्कृत का वर्ड था और उसको जो है परिवर्तित करके कपूर, जैसे हाथ का हस्त। तो ये जो है तद्भव रहे। तो ये तत्सम और तद्भव की डिफिनीशन हो गई। और अब हम चल के वो नियम देखते हैं जिससे हम देखते ही समझ जाएंगे कि इसमें तत्सम है या तद्भव। तो चलिए देखते हैं तत्सम एवं तद्भव पहचानने के नियम। तो तत्सम तद्भव का जो है पहला नियम है कि छ का प्रयोग प्रायः तत्सम में होता है। अगर कहीं पे भी क्षत्रिय वाला छ दिया गया है तो वो तत्सम ही होगा। आंख बंद करके आप उसको जो है तत्सम ही बताएंगे, तद्भव नहीं। मतलब अगर मान लीजिए जैसे अक्षर है, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है क्षीर है, अक्षर है, तो कोई भी शब्द अगर है उसमें छ है तो आप सीधे जो है टिक लगा दीजिएगा, वो तत्सम है, ठीक। और छ जो है जब परिवर्तित होता है तो ख और छ होता है। छ का परिवर्तन ख और छ में होता है तब वो तद्भव बन जाता है। तो कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं, उनको आप देख सकते हैं। तत्सम और तद्भव में जो है ये मान लीजिए क्षीर है, क्षीर में आप देख सकते हैं कि छतरी वाला छ आया हुआ है। जब इसको हम तद्भव में परिवर्तित किए तो इसका खीर हो गया। वैसे ही अक्षर, अक्षर जो है तत्सम है, इसको जो है यहाँ पे जो है छतरी वाला छ जो है अक्षर हो गया, छतरी वाला छ हो गया। परीक्षा में जो है परीक्षा हो गया, तद्भव परीक्षा का। साक्षी का जो है साखी हो गया। मतलब छ जो है छतरी का छ का दो है, दो रूपों में परिवर्तन होता है, ख में भी हो सकता है और छ में भी हो सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उसी प्रकार जो है अच्छी, अच्छी का क्या होगा, आँख होगा, अच्छी का आँख होगा। वैसे ही क्षेत्र का खेत होगा। तो तत्सम और तद्भव आप समझ गए कि अगर कहीं पे भी छतरी वाला छ दिया है तो उसको हम तुरंत कह देंगे कि ये तत्सम है, और अगर जो है उसका परिवर्तित हो गए ख और छ, छतरी वाला छ दिया है तो वो तद्भव है। तो आगे चलते हैं, जो है कुछ और उसके जो है उदाहरण हैं उनको देख लेते हैं, एग्जाम्पल्स। मच्छिका का जो है मक्खी हो जाएगा, मच्छर का जो है मक्खन हो जाएगा, अच्छत का जो है अच्छत हो जाएगा, अछोभ का अच्छो हो जाएगा, अछोट का अखरोट हो जाएगा। तो आपने देखा जो है कि क्षत्रिय वाला छ सब में आया हुआ है और सब जो है तत्सम है, और जिसमें ख और छ आया हुआ है वो आपका तद्भव है। तो ये जो है Tatsam Tadbhav का ये पहला नियम हुआ। आ, मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा कि कहीं पे भी छतरी का छ मिले तो तुरंत आप लगा दीजिए तत्सम है, और अगर उसका परिवर्तित है ख मिले, छतरी वाला छ मिले तो आप तुरंत जो है उसको तद्भव बताएंगे। तो हम दूसरा नियम देखते हैं, आगे चलते हैं। नियम दो है प्रायः तत्सम में व तद्भव में ब। मतलब कि अगर तत् व शब्द आता है तो हम उसको तुरंत बताएंगे कि वो तत्सम है। क्या है? तत्सम है। और अगर ब आता है तो वो तद्भव हो जाएगा। जैसे इसका उदाहरण हम देखते हैं, यहाँ पे कई ठो मैंने उदाहरण लिया हुआ है। जैसे वणिक, वणिक में जो है व आया हुआ है तो ये तत्सम है, और बनिया में ब आया हुआ है तो ये तद्भव है। वर्षा में देख लीजिए आप, वर्षा जो है आपका तत्सम है, वक जो है तत्सम है, वरयात्रा जो है तत्सम है, और उस दूसरी तरफ बरसात ब आ गया, बगुला में भी ब आ गया, बारात में भी ब आ गया, तो ये सब क्या हो गए? तद्भव हो गए। वैसे ही विवाह का ब्याह हो जाएगा, वानर का बंदर हो जाएगा, विद्युत का बिजली हो जाएगा, उद्वर्तन का उबटन, वत्स का बच्चा, वधू का बहू, वर का बर, विभीतिक का बहेड़ा, द्विवेदी का दुबे और वर्कर का बकरा। अर्थात इस नियम के कहने का तात्पर्य ये है कि अगर जो है तत्सम में व आए, अगर किसी भी शब्द में व आए तो उसको हम तुरंत कहेंगे कि वो तत्सम है, और अगर ब आए तो वो हमारा तद्भव हो जाएगा। तो ये जो है तत्सम तद्भव का दूसरा नियम हो गया। अब आगे चलते हैं हम जो है इसका तीसरा नियम देखते हैं कि तीसरा नियम क्या है। तो जो है तीसरा नियम आपका है कि अगर जो है बड़ा स आता है, किसी भी शब्द में बड़ा स आए तो वो तत्सम होगा और छोटा सा आए तो वो तद्भव होगा। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि श्यामल, श्यामल में जो है बड़ा सा आया हुआ है तो ये तत्सम है, और छोटा सा आया हुआ है तो ये तद्भव है। सांवला, सक जो है, सक जो है बड़ा सा है, इसमें तत्सम है। सुंड में बड़ा सा है तत्सम है। ससुर में जो है बड़ा सा है ये भी तत्सम है। दर्शन में जो है बड़ा सा दिया हुआ है तो ये भी तत्सम है। वैसे ही आदर्श है, श्वेत है, आशीष है। सुंड का सूंड हो गया, ससुर का ससुर हो गया, दर्शन का दर्शन हो गया, आदर्श का जो है आरसी हो गया। तो इस तरह से अगर आपका बड़ा सा आए तो जो है वो आपका तत्सम हो गया, और अगर छोटा सा आए तो वो आपका तद्भव हो गया। आगे बढ़ते हैं जो है ऐसे ही राशि का रास हो गया, नेक्स्ट देखते हैं, प्रायः री, री अगर आता है तो वो तत्सम है और त्र भी जो है आपका तत्सम है। और त्र का क्या होता है, त्र जब परिवर्तित होता है तो त्र का त हो जाता है। ये चौथा नियम है तत्सम का। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है रात्रि, तो रात्रि का तद्भव क्या हो जाएगा, रात हो जाएगा। और यहाँ पे दिया हुआ भी है त्र का बदल के रूप त हो जाता है, त्र को जब हम चेंज करेंगे तो वो त हो जाएगा। अगर मान लीजिए त्र दिया हुआ है किसी शब्द में, जैसे रात्रि हो गया, राजपुत्र हो गया, श्रृंगार हो गया, आपका घृत हो गया, यहाँ पे री लगा हुआ है, श्रृंगार में भी री लगा हुआ है। श्रृंगार आया है तो एक चीज़ देख लें कि श्रृंगार को लिखते कैसे हैं, तो ये देख लीजिए श्रृंगार का सही रूप यही है, ऐसे ही श्रृंगार लिखा जाता है। ऐसे भातृभार्या में जो है त्रि री लगा हुआ है, तो ये सब क्या है, ये सब तत्सम है। मृतिका हो गया, घृणा हो गया, तो ये सब आपका तत्सम हो गया। और अगर जो है त्र का त हो जाता है तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, तद्भव। जैसे राजपुत्र का राजपूत, श्रृंगार का श्रृंगार, घृत का घी, और भातृभार्या का जो है भार्या, मृतिका का जो है मिट्टी हो जाएगा तद्भव, घृणा का घिन हो जाएगा। तो ये जो है प्रायः री अगर आता है और त्रय आता है तो तत्सम है, और अगर तय आ जाता है तो वो तद्भव हो गया। त्रय का जो है तद्भव में परिवर्तन होगा तो त हो जाता है। दृष्टि का धीठी हो गया। अब जो है हम चौथा पांचवा नियम इसका देख लेते हैं तत्सम तद्भव का। तो पांचवा नियम है जो है विसर्ग का प्रयोग उन्हीं संस्कृत शब्दों में होता है जो हिंदी में उसी रूप में प्रचलित हैं। जैसे कर्पूर, ये संस्कृत का शब्द है और इसको हिंदी में भी कर्पूर कहते हैं। ज्येष्ठ है, इसको संस्कृत में कहते हैं, ज्येष्ठ जो है उसको हिंदी में कहते हैं। तो ये जो है आपका पांचवा नियम हो गया तत्सम तद्भव का। अब हम लोग छठवां नियम देखेंगे जो काफ़ी इम्पोर्टेंट नियम है जो है उसको हम थोड़ा अच्छे से देखेंगे, इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर जो है छतरी का छ, त्र, री और अर्धवर्ण में आर, य, स, ख आए तो वो क्या हो जाएंगे, तत्सम हो जाएंगे। और उसमें भी य को हम ज में परिवर्तित कर देंगे। बड़ा सा जो है छोटे सा में परिवर्तित हो जाता है, आपने पहले देखा। और खटकोड़ वाला अगर स है तो वो स और छ में परिवर्तित हो जाता है। और एक बात और, अगर जो है बिंदी दिया हुआ है चंद्रमा वाला तो वो जो है तद्भव है, और अगर एक बिंदी दिया हुआ है तो तत्सम है। जैसे गोधूम, गोधूम जो है आपका तत्सम है और जो उसको हम परिवर्तित करेंगे तो वो गेहूं, गेहूं में देख लीजिए चंद्रमा वाली बिंदी लगी हुई है तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका तद्भव हो गया।
वैसे ही मुख का मुँह, इसमें भी देखिए चंद्रमा बिंदी लगी हुई है, श्मश्रु में मूछ में भी, गांव में भी। और वैसे ही व्याघ्र, इसमें जो है र लगा हुआ है, तो इसका जो है क्या हो जाएगा, व्याघ्र, ये तत्सम है और यहाँ पे ब दिया हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, तद्भव। इसके पहले के नियम में आपने पढ़ा है। अब जैसे भ्रू आधा र है तो इसका क्या है, ये तत्सम है। भ्रू का भौं हो जाएगा, नक्र का नाक हो जाएगा, भाद्रपद का भादव हो जाएगा, गिद्ध का गीध हो जाएगा, आम्र का आम हो जाएगा। इसमें जो है हलंत लगा हुआ है आर के नीचे, तो ये सब क्या है, अगर हलंत है आर के नीचे तो ये सब आपका तत्सम है, एक सब तत्सम है आपका, ठीक। भ्रू का भौं, नक्र का नाक, भाद्रपद का भादो, गृध्र का गीध, आम्र का आम। तो ये मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अगर छत्री छ दिया है, त्र दिया है, री दिया है और अर्धवर्ण आर यस स ख, तो ये सब क्या होंगे, ये सब तत्सम हो जाएंगे। और यह का परिवर्तन ज में हो जाएगा, बड़े स का परिवर्तन छोटे स में हो जाएगा, खटकोड़ वाले स का ख परिवर्तन जो है स और छ में हो जाएगा। तो ये नियम नंबर छः हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ऐसे ही देखिए युग का जो है जुग हो जाएगा। मैंने बताया ना कि यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि यह का ज में हो जाता है, तो इसी तरह जो है युग का जो है जुग हो जाएगा, युवा का जो है जवान हो जाएगा, यह का परिवर्तन ज में। खष्ट का जो है आपने देखा खष्ट का जो है छ में हो जाता है, तो यहाँ पे छठा हो गया। आशीष का जो है असीस हो गया, शिष्य का शिष्य हो गया। तो ये जो है नियम हो गए सब। अब हम लोग अर्ध तत्सम देखते हैं क्या होता है। तो तत्सम और तद्भव के बीच का होता है अर्ध तत्सम, ठीक। तद्भव और तत्सम के बीच का होता है। जैसे अगिन या अगि तत्सम और तद्भव के बीच का रूप है, तो अग्नि जो है आपका तत्सम है, आग जो है आपका तद्भव है। तत्सम तद्भव के बीच का होता है अर्ध तत्सम। जैसे अगिन या अगि तत्सम और तद्भव के बीच का रूप है, इसको अर्ध तत्सम है। अग्नि अगिन या अग, अगि ये जो है अर्ध तत्सम है, लेकिन इसका जो है तत्सम हो जाएगा अग्नि और तद्भव हो जाएगा आग। उसी प्रकार जो है कृष्ण का जो है किसून हो जाएगा, ज्ञान का जो है ज्ञान हो जाएगा। तो हम लोगों ने तत्सम पढ़ा, तद्भव पढ़ा और अर्ध तत्सम पढ़ा, और मुझे लगता है कि उसका नियम सब आपको जो है अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। तो आप इस नियम को कहीं पर नोट कर लीजिएगा और एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आप जो है बस तत्सम तद्भव को देखेंगे और तुरंत बता देंगे कि इसमें तत्सम है कि तद्भव है।
इस नियम के द्वारा। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और एक बात और जो है, डिस्क्रिप्शन में जो है TELEGRAM- चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप जाके TELEGRAM- चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। और कल 8 जुलाई से जो है jlo की क्लास जो है हमारे चैनल पे स्टार्ट हो रही है। अगर आपको क्लास ज्वाइन करनी है तो आप जो है मेरे थंबनेल पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप से मैसेज कर सकते हैं और क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.